Hello friends, आज की हमारी जो वीडियो है वो है ENGLISH लैंग्वेज की, जिसमें हम देखेंगे कि यूज जो है WILL का, WOULD का, SHALL का, SHOULD का कैसे होता है। ठीक ना, ये चीज समझ लें कि WILL और SHALL जो है ये फ्यूचर टेंस में यानी कि भविष्य काल के अंदर हम यूज करते हैं। भविष्य काल, ठीक है, फ्यूचर टेंस। Now SHALL किसके साथ लगता है और WILL किसके साथ लगता है? आई और वी, इनके साथ तो लगता है SHALL, ठीक। और WILL किसके साथ लगता है? WILL लगता है he, she, it, Ram, you, they, ठीक, सब ज्यादातर सबके साथ WILL ही लगता है, ठीक है। और आजकल अकॉर्डिंग टू न्यू ENGLISH तो आप आई और वी के साथ भी WILL ही लगा दो, कोई ऐसी समस्या वाली बात नहीं है। एक चीज का जो ध्यान रखना है इसके साथ वो ये है कि जब हम सब्जेक्ट लिखते हैं और सब्जेक्ट के बाद हम WILL लगाएंगे या फिर हम SHALL लगाएंगे, ठीक, तो उसके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक, फर्स्ट फॉर्म, जैसे गिव, गेव, गिवन, तो गिव जो है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, वो इसके अंदर लगानी है। वर्ब्स के बारे में ज्यादा डिटेल जो है वो वर्ब्स वाली जो आपकी वीडियो है उसको एक बार सर्च करें, वो प्लेलिस्ट के अंदर ही है, ठीक। तो ये चीज ध्यान रखनी है, जैसे he will come tomorrow, वो कल आएंगे। She will go there, वो जाएंगी, ठीक है। They will play the match, वो मैच खेलेंगे। I shall teach you, मैं आपको पढ़ाऊंगा। We shall play cricket, कि हम क्रिकेट खेलेंगे, राइट। तो ये है WILL और SHALL का यूज। और WOULD और SHOULD जो है वो क्या होता है कि अगर हम पास्ट टेंस की बात हो रही है कि पास्ट टेंस के अंदर फ्यूचर को हम जो रेफर कर रहे हैं तो WILL की जगह WOULD हो जाएगा और SHALL की जगह SHOULD हो जाएगा। लेकिन ये दोनों जो वर्ड हैं, जो WOULD और SHOULD, इसके बड़े सारे यूसेज जो हैं और भी हैं जो बहुत जरूरी है आने और जो बहुत ज्यादा हम यूज भी करते हैं, ठीक ना। पहले WOULD का, Would. Would क्या है? किसी पास्ट हैबिट को शो करता है, पास्ट हैबिट, ठीक। जैसे he would come here, ठीक, वो आया, वो यहां आया करते थे। She would play cricket, वो क्रिकेट खेला करती थी। They would, they would spend their time together, ठीक, वो अपना समय इकट्ठे गुजारा करते थे। तो ये जो हमारी जो पा-, पास्ट की कोई हैबिट है, यानी कि अब नहीं है ये, ये पहले हुआ करती थी, हुआ करती थी, राइट, ये चीज याद रखनी है। तो हम यूज करते हैं would. He would come here, he would come here, वो यहां आया करते थे। She would play cricket, वो क्रिकेट खेला करती थी। They would spend their time together, वो अपना समय इकट्ठे बिताया करते थे। तो ये था वुड का। नाउ अगला है शुड। शुड का मतलब जब हम कुछ ऐसा कहते हैं कि भाई ये करना चाहिए, राइट, तब हम क्या करते हैं, शुड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे we should work hard, कि हमें खूब मेहनत करनी चाहिए, ठीक। ऐसे ही we should obey our elders, we should obey our elders. Obey मैंने कहना मानना, कि बड़ों का कहना मानना चाहिए। We should respect our teachers, कि हमें अपने टीचर्स का रिस्पेक्ट करना चाहिए। You should go there, आपको वहां जाना चाहिए। He should work hard, उसे मेहनत करनी चाहिए। We should work hard, हमें मेहनत करनी चाहिए। We should read daily, हमें रोज पढ़ना चाहिए, ठीक। We should play, हमें खेलना चाहिए। We should take care of our health, हमें अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए।
We should eat healthy food, हमें अपना खाना हेल्दी खाना खाना चाहिए। We should we should have a healthy mental attitude, कि हमें जो मानसिक जो अवस्था है वो हेल्दी होनी चाहिए हमारी। We should not speak lie, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। We should always speak truth, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। We should help others, हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। We should pray to the God, हमें भगवान की प्रे कर, हमेशा प्रे करनी चाहिए। ठीक, तो I hope आपको ये वुड और शुड का समझ आ गया होगा। ठीक है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि जल्दी से अपना जैसे ही वीडियो अपलोड होती है वो आप तक पहुंच जाए। All the best, good luck.